नमश्कार दोस्तो सब्सक्राइब कीजे नॉलेज गेट चैनल को और बेल आइकन को दबाईए इस चैनल की सारी लेटेस वीडियो तुरन देखने के लिए नमश्कार दोस्तो मैं हूँ आपका दोस्त अंचेत और स्वागत करता हूँ जा हम डिसकेशन कर रहे हैं डिश्टल लेक्रोनिक्स पर और दोस्तो भी बात करे थे नंबर सिस्टम की लास्ट वीडियो में हमने समझा की कैसे किसी भी बेसे में हम एडिशन या सब्स्रेक्शन क कर सकते हैं यह दोस्तों उसी लॉजिक को एक्स्टेंड करते हैं और इस वीडियम बात करता हूँ कि मल्डिप्लिकेशन या इविन डिवीजन भी क्या पॉसिबल है किसी भी दूसरे बेस में विदाउट गइंग टू डेसिमल तो चलिए शुरू करते हैं तो चलिए दोस्त करना आता है बट एक बार करने की कोशिश इसले करेंगे सो दाट हमको दुबार एक बड़ एक बड़ एक्ट्यू आइडिया रिपीट हो जाए मुल्टिप्लिकेशन का फिर उसी आइडियो को किसी बेस पर ट्राइग करेंगे अब देखे यहां पर लिखा है 345 मुल्टिप करेंगे तब भी यह कितना रहने वाला है दोस्तों 15 बचेगा तब भी रेंज में नहीं आएगा तो लॉजिक है लेट मी से 25 डिवाइड बाइड बाइड और जो भी रिमेंडर है दाट विल भी दा समसिया दाट विल भी दा आंसर तो 25 डिवाइड बाइड तो टू टाइम चला और रिमेंडर आएगा 5 तो लेट मी से एडिशन मल्टिप्लाई का रिजल्ट हुआ 5 और कितनी बार डिवाइड हुआ कोशेंट हुआ हमारा 2 तो 2 गया ऊपर कैरी दुबारा सोचेगा 5 इंटू 5 25 25 रेंज में नहीं है बेकास रेंज में है 0 से 9 तक तो 25 को मैंने बेस स 20 and 20 plus 2 is 22 अगें देखें जब 10 से डिवाइड करेंगे you'll get 2 और कितनी बार चला दो बार it will be the carry फिर दुबारा सोचिए now 5 into 3 is 15 and 15 plus 2 17 फिर वही बात है 17 इस बार डिवीजन करेंगे तो one time चलेगा and you'll get a remainder 10 और एक बार चला तो answer is 1725 है decimal था तो आप direct भी सो सकते थे अब कोशिश करते हैं एक बार double digit multiplication करने का में भी आपने किया होगा of course लेकिन एक बार try कर लेते हैं ताकि अगर पुराना कोई idea है वेकोस आजकल हम जाए तरह काम जो है वो calculator से करते हैं एक बार idea repeat हो जाए और 43 x 727 तो पहले दोस्तों 3 से multiply करते हैं 3 7s are 21 अब directly में कर सकता हूँ जैसे आप logic समझ गए now 3 x 2 is what 6 6 plus 2 you'll get 8 and 3 x 7 of course again you'll get 21 इस बार आई करते हैं दोस्तों 4 से now 4 7s are 28 and 4 x 2 is 8 8 plus 2 is 10 and 4 and 7 is what 28 plus 1 is 29 और आपो करना होगा add तो 16 1 carry 2 and 1 carry of course you'll get 3 so answer is 31,261 तो बहुत basic math है अब इसी चीज़ को देखिए अगर decibel में extend करते हैं binary में पहले बात करिए देखिए binary तो बहुते simple है बेकास दो ही number से multiply करना होगा 0 और 1 दो ही case में बहुते simple case बनेगा तो देखिए 1 से multiply करेंगे same number में मिलेगा 1 1 0 1 0 multiply and then for second one again you get 1 1 0 1 0 दोनों को कर लेते हैं add तो 0 1 1 1 और addition करना हमने सीखा है तो 1 plus 1 is of course 2 range में नहीं है तो base minus करते हैं you get 2 and you get a carry 1 1 plus 1 of course 2 तो फिट base minus किया 0 and 1 so answer will be 1 0 0 1 1 1 0 अब दोस्तों इसको actually extend करते हो और माली जे try करते हैं base 3 पे यह माली जे मैंने multiply लिखा है base 3 पे तो क्योंकि देखिए base 3 की बात कर रहे है तो 0 से लेके 2 तक जो number है उनको हम use कर सकते है अब देखिए कैसे किया now 2 into 2 is 4 4 base में नहीं है तो 4 को हम divide कर लेते हैं अपने base से 4 divided by 3 you will get remainder 1 और carry भी जाने वाला है 1 now यहां पर one has it is आगया again दोबारे देखिए 2 into 2 4 फिर वही कहानी 1 base में 1 उपर 2 into 2 1 plus 1 is 3 possible नहीं तो 3 divided by 3 पूरा divide हो जाएगा तो य応ाँ आखिए to remainder 0 and you get a carry 1 now 2 into 2 is 4 & 4 plus 1 is 5 तो नहीं जाएग है 5 minus 3 और divide by a 3 तो यहाँ जाएग जाए जाएगा वाला ही जाएगा किया उपर तो बहुत ही simple math है, चलिए इसको extend करते हैं, मालीजी ये हमारे पास number है base 8 में, देखें कैसे करते हैं, now 5 into 4 is 20, 20 range से बाहर है, now 20 divided by 18, so you get a remainder 2, 2, 8 is a 16, तो दोस्तों कितनी बार चला, 2 बार, तो 2 गया carry, और remainder आपके पास है 4, तो 4 is the sum, फिर देखें, 5 into 1 is 5, plus 2, 7 range में है, 5 into 2 is 10, now 10 divided by 8, 8 ones are 8, तो 1 गया carry, और 8 ones are remainder क्या है, 2, 2 comes here, now 5 into 7 is 35, plus 1 36, now 36 divided by 8, 8 fours are 32, so you get a carry 4, and 36 minus 32, you will get a 4, which is a sum, so now you get 4, 4, 2, 7, 4 in base 8, so I think basic idea आपको बिल्कुल clear हो रहा होगा, आगे देखें, base 16 में एक बार दुबारा याद कर लेते हैं, अगर कुछ लोग को याद नहीं हो, A, B, C, D, E, F, now you have 10, 11, 12, 13, 14, and 15, the representations after 9 है ना, 10 से लेके 15 तक अब देखेगा, करना क्या है हमको, तो एक एक करके solve करते हैं, सबसे पहले, माली जए कोई छोटा नमबर लेते हैं, because that will create a number of confusion, let me take it 2, ताके बच्छे समझ सेके, ना, इसी 2 into C, now C is actually 12, है ना, 2 into C is actually 2 into 12, which is 24, 24 is not in range, 24 minus 16, you will get 8, तो यहां पर दो, और दिवाइब बाइ 16, मेरे हो, हर बार से मी बोलना चाहिए, so that you don't get confused, 24 divided by 16, remainder is what, 8, और कितनी बार चला, 1 ताइं, now 2 into 6 is 12, plus 1 is 13, and 13 is nothing but D, now 2 into A, is what, A is 10, so you get 20, 20 divided by 16, so what is the 16, 1 जा 16, and the remainder will be what, 4, so 4 is here, and 2 into 4 is 8, and 8 plus 1 is 9, so the answer is 9, 4, D, 8, तो बिल्कुल सिंपल लोजिक है दोस्तो, अब अगर आप चाहें, तो सोचिए, multiply तो मेरे खाल साब को समझ आया, तो हर बार बस logic क्या है, जैसे पहले हम बात करते थे, minus base करें, इस बार base से divide करें, जो भी remainder होगा, base से divide करना है, जो भी remainder होगा, वो दोस्तों आपका होगा sum, और जितनी बार divide होगा ने कि जो आपका quotient है, वो आपका हो जाएगा carry, बस यही काम आपको हर बार करना होता है, अब देखिए, division पर मैं आपको suggest नहीं करूँगा, कि आप direct try करें, because sometime you may get confused, और calculations काफी जादा करने हैं, बट फिर भी case करके देखता है, let me take some random number, for example, 764 को मान लीजे, divide करके देखते हैं, let me say 5 से, और मान लेटे सारा काम हो रहा है, base 8 में, अब देखिए, कैसे game start होता है, तो 5 बंद अ 5 यहाँ तक तो कोई problem नहीं है, you'll get what 2, and then you'll get a 6, अब देखिए, ऐसा मत सोचेगा, 5, 5 is the 25, because बात किसमोरा दोस्तो, base 8 में, तो थेखिए, try करना पड़ेगा, base 8 में, मैं के case करके दिखाता हूं, तक आप इस बात को सोच पाएं, now base 8 में, what is 5 into 2, तो you understand, 5 into 2 is 10, और 10, of course range में नहीं है, 10 को, जो भी मैं आपको सिखाया, 10 divided by 8, तो कितनी बार चला, एक बार, 1 is the carry, और remainder होगा 2, so answer is 12, देखिए, base 8 में, 5 into 2 होता है 12, हमको 26 तक जाने की, कोशिश करने है, तो और थोड़ा बड़ा number, try करते हैं, what is 3, now again you say, 5 into 3 is 15, 15 divided by 8, so still 8 ones are 8, और 15 minus 8, तो you will get 7, so you will get 17, और बड़ा number try करते हैं, now 5 into 4, you will get 20, now 20 divided by 8, so 8 twos are 16, and remainder will be 4, so it is 24, very close, अगला number पकका जंप करेगा, तो इसका मला 5 fours चलेगा, 5 fours अब यहां पर base 8 में होगा 24, now you will get 2, and then you get 4, okay, we are lucky enough, so again we already know, 5 fours are 24, यहां पर होता है, it will cut, so you get 144, तो आप चाहें तो देखेगा, direct division कर सकते हैं, but I think it is very difficult, because अब अलग-अलग basis में, तो आपको tables याद हैं नहीं, तो बहुत complex हो जाएगा, तो बेटर है किया, दोनों को translate करें, पहले decimal में divide करें, और result को दुबार आप लेगा हैं decimal में, but दोस्तों मेरे कहल से, काफी सारा discussion हमने कर लिया है, और आपकी knowledge काफी enhance होई होगी, किसी भी number system के अंदर, या किसी waste के अंदर, कैसे plus minus divide multiply कर सकते हैं, मुझे दीजे थोड़ा समय, बहुत जल्दी हाज़िर होता अगली वीडियो के साथ, और अब दोस्तों बार चुरू करेंगे, representation की, चाहे fixed point है, floating point है, signed है, unsigned है, range क्या हो सकता है, limitations क्या है, तो इस सारा discussion स्टार्ट करते है, representation का, तब तक लिए धन्यवाद,